हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं suji ki barfi. बहुत ही आसानी से बन जाती है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। किसी भी फेस्टिवल के लिए आप इसे तुरंत बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। suji ki barfi बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में डालेंगे दो बड़े चम्मच घी। यहाँ पे मैंने ये पचास एम एल के आसपास घी डाला है। इसको हम अच्छे से गर्म होने देंगे और घी के गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे एक कटोरी सूजी। सौ ग्राम के करीब ये सूजी मैंने यहाँ पे ले ली है। आप कोई कटोरी या फिर कप कोई सेट कर लीजिए, उसी हिसाब से आप सारे मेज़रमेंट कर सकते हैं। तो सूजी को अच्छे से हम घी के साथ मिलाकर इसे थोड़ी देर के लिए भूनेंगे। बहुत ज़्यादा सूजी को हमें नहीं भूनना है, इसका कलर भी हमें चेंज नहीं करना है। बस हल्का सा सूजी भून जाए, इसके दाने थोड़े से बड़े बड़े दिखने लग जाएँ, उतने ही तक हमें इस सूजी को भून करके तैयार करना है। कुछ देर के बाद आप देख सकते हैं सूजी हमारी अच्छी तरीके से भून करके तैयार हो गई है और इसके दाने भी बड़े बड़े दिखने लगे हैं। यहाँ पर suji ki barfi बनाने के लिए मैंने बारीक वाली सूजी का यूज़ किया है। इससे बर्फ़ी बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होती है। अगर आपके पास बारीक वाली नहीं है तो जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप उससे भी बर्फ़ी बना सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच Milk powder. किसी भी ब्रांड का Milk powder आप यूज़ कर सकते हैं। Milk powder डालने से suji ki barfi का जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। आप भी एक बार इस तरीके से Milk powder डालकर suji ki barfi बना करके देखिएगा, आपको स्वाद बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए इसे अच्छे से हम सूजी के साथ मिक्स कर लेते हैं और इसे हमें बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सूजी हमारी ऑलरेडी भुन चुकी है। बस Milk powder को सूजी के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक दो मिनट के लिए हम इसे भून लेंगे। अगर आपके पास Milk powder नहीं है तो आप यहाँ पे दो बड़े चम्मच दूध की फ्रेश मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी बर्फ़ी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा। तो हमारी Milk powder और सूजी अच्छे से मिक्स हो चुका है, तो इसे अब हम साइड में रखेंगे और हम, हम इसके लिए बनाएंगे Sugar सिरप। तो उसके लिए अब हम डाल देंगे एक कंटेनर में आधी कटोरी से थोड़ा सा ऊपर Sugar और आधी कटोरी हम डाल देंगे पानी। गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और Sugar के हम अच्छे से मेल्ट होने तक के लिए इसे पका लेंगे। हमें कोई इसकी चाशनी नहीं बनानी है, ना एक तार की ना दो तार की। Sugar पानी में अच्छे से घुल जाए और ये हल्का सा चिपचिपा हो जाए, बस उतना ही हमें इसे पका लेना है। तो इसी तरीके से अब हम चम्मच चलाते जाएंगे और Sugar को हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट की लिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप चाहें तो जाकर के चेक कर सकते हैं कि कितनी सूजी के लिए कितना आपको पानी चाहिए और कितना आपको Sugar चाहिए। साथ ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर। चार छोटी हरी इलायची मैंने ले ली थी, उसको अच्छे से कूट करके मैंने यहाँ पे डाल दिया है। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा आपकी बर्फ़ी में। तो चलिए इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं और Sugar को हम मेल्ट होने देते हैं। जब तक हमारा Sugar मेल्ट हो रहा है हम एक प्लेट लेंगे और इसे अच्छे से ग्रीस कर देंगे घी लगा करके। इसी प्लेट में हमें बर्फ़ी जमानी है, इससे आपकी बर्फ़ी आसानी से निकलेगी, बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं। आप प्लेट को ग्रीस करने के लिए ऑयल का यूज़ मत कीजिएगा क्योंकि मीठी चीज़ों में हमेशा घी का यूज़ करने से उसका टेस्ट अच्छा आता है। तो प्लेट को मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया है, आप देख सकते हैं Sugar भी अब हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इसे एक मिनट के लिए और बॉईल कर लेंगे ताकि ये हल्का सा चिपचिपा भी हो जाए। Sugar सिरप हमारा बन करके बिल्कुल रेडी हो गया है। तो अब हम वापस से गैस ऑन कर लेंगे और हम एक दो बार इस तरीके से सूजी को हम चला लेंगे फिर से।
उसके बाद तुरंत ही हम इसमें गरम-गरम हमने जो शुगर सिरप बना करके रखा था वो इसमें डाल देंगे और लगातार इसे चम्मच से चलाते हुए हम हल्का सा इसे गाढ़ा होने देंगे। शुगर सिरप के डालते ही लगातार आप इसे चलाइएगा, नहीं तो उसका क्रिस्टल बन जाएगा। और इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्का सा ये गाढ़ा हो जाए, बर्फ़ी बनने लायक हो जाए, सिर्फ उतना ही हमें इसे पका लेना है। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा पकाएंगे तो शुगर कैरेमलाइज भी हो जाएगा और आपकी जो बर्फ़ी है वो बिल्कुल पत्थर के जैसे बन जाएगी, जो दांत से चबाने से भी नहीं कटेगी। देखिए आप देख सकते हैं थोड़ी देर के बाद इस तरीके से ये गाढ़ा हो चुका है। तो वापस से हम इसे एक दो मिनट के लिए इसे मिला लेंगे और गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। और इस तरीके से एक कटोरी में थोड़ा सा बैटर निकाल करके हम चेक कर लेंगे कि इस तरीके से ये लड्डू के फॉर्म में बन रहा है या नहीं बन रहा है। इस तरीके से ठंडा होने के बाद अगर ये बन जाए तो इसका मतलब है आपका जो मिक्सचर है वो बर्फ़ी बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो इस मिक्सचर को अब हम प्लेट में डाल देंगे। सारा मिक्सचर मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब एक स्पून की सहायता से या फिर एक स्पैचुला ले लीजिए, जो भी आपके पास है, अच्छे से उसे पूरे प्लेट में हम इवनली फैला देंगे। यहाँ पे मैंने बर्फ़ी सिर्फ एक कटोरी सूजी की बनाई है। अगर आप किसी फेस्टिवल वगैरह के लिए बना रहे हैं तो आप दो कटोरी सूजी की बर्फ़ी बना सकते हैं। तो उसके लिए सारे इंग्रेडिएंट को आप डबल कर सकते हैं। ये देखिए इवनली मैंने इसे फैला लिया है। साइड को भी हम थोड़ा सा किनारे से इस तरीके से स्मूथ कर लेंगे, इससे जो बर्फ़ी है वो देखने में भी अच्छी लगेगी। ये देखिए मैंने पूरे साइड्स को भी अच्छे से स्मूथ कर लिया है। अब हम इसमें ऊपर से डाल देंगे बारीक कटे हुए बादाम और पिस्ता। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो ये देखने में इस तरीके से बहुत अच्छी लगती है, इसलिए मैंने डाल दिया है। और इसे हम जब ये गर्म रहे उसी समय डालना है और इस तरीके से थोड़ा सा प्रेस करते जाना है ताकि ये बर्फ़ी के साथ अच्छे से चिपक जाए। अगर आप ठंडा होने के बाद ड्राई फ्रूट डालेंगे तो ये अच्छे से चिपकेगी नहीं बर्फ़ी के साथ और सारा ड्राई फ्रूट अपने आप ही बाहर निकल आएगा। तो इसलिए आप गरम-गरम ही इसे डालिएगा और उसी समय इसे अच्छे से प्रेस कर दीजिएगा तो बर्फ़ी के साथ वो अच्छे से चिपकी रहेगी। तो चलिए मैंने इसे अच्छे से सेट कर दिया है। और अगर आप यहाँ पे ड्राई फ्रूट नहीं डालना चाहते तो आप यहाँ पे ऊपर से डेसिकेटेड कोकोनट भी डाल सकते हैं, मतलब कि कोकोनट का बुरादा भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं, उससे भी आपकी बर्फ़ी जो है देखने में बहुत ही अच्छी लगेगी। तो चलिए इसे मैंने अब अच्छे से सेट कर दिया है। अब इसे हम आधे एक घंटे के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। एक घंटे हो चुके हैं, हमारी बर्फ़ी अच्छे से ठंडी भी हो गई है और ये सेट भी हो गई है। तो इसे अब हम कट कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये बहुत ही आसानी से कट हो रही है। इसका मतलब जो है हमारी बर्फ़ी बहुत ही सॉफ्ट बन करके तैयार हुई है। आप इस बर्फ़ी को जिस भी शेप या फिर साइज़ में चाहें उस तरीके से कट कर सकते हैं। मैं इस बर्फ़ी को जैसे कतली होती है पतली पतली उसी फॉर्म में इसे कट करके तैयार कर रही हूँ। और आपने देखा ही होगा ये सूजी की बर्फ़ी बहुत ही कम सामान से घर में ही आसानी से बहुत ही जल्दी से तैयार हो जाती है और खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। Milk powder डालने से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। इतनी सॉफ्ट ये बर्फ़ी बनकर के तैयार होती है कि जैसे ही आप इसे खाएंगे मुंह में आसानी से घुल जाएगी आपके। किसी भी फेस्टिवल के लिए आप इसे फटाफट बना करके रेडी कर सकते हैं। तो चलिए सारी बर्फ़ियाँ मैंने यहाँ पे कट कर ली है, इसे अब हम निकाल करके देखते हैं।
ये देखिए, आसानी से बर्फ़ी निकल करके तैयार हो जा रही है। एक बार आप भी सूजी की बर्फ़ी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और Milk powder ज़रूर डालिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो चलिए बाकी की बर्फ़ी को भी हम निकाल लेते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं बर्फ़ी का जो टेक्सचर है वो बहुत ही अच्छा आया है और बहुत ही सॉफ्ट हमारी बर्फ़ी बन करके तैयार हो गई है। ये देखिए, तोड़ने से आपको पता चल रहा होगा बहुत ही अच्छी हमारी बर्फ़ी बन करके रेडी हो गई है। तो सूजी की सुपर सॉफ्ट और टेस्टी बर्फ़ी बनकर बिल्कुल रेडी है। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।